Hello friends, कैसे हो आप लोग। और इस वीडियो में हम लोग Oxford current English translation के एक्सरसाइज थर्टी टू को सॉल्व करेंगे। इस वीडियो में हम लोग ए एन का यूज करने वाले हैं, क्योंकि इस वीडियो में हमें यही पूछा गया है कि कहाँ पर एन लगेगा, कहाँ पर ए लगेगा। तो चलिए वीडियो शुरू करेंगे। और नंबर वन पर हमारा है कि S D O. S D O मतलब सबसे पहले देखिए ए और एन का यूज किया कहाँ पर जाता है। पहले समझते हैं एन का यूज। अगर किसी भी वर्ड का फर्स्ट लेटर वोवेल हो तो वह उसके पीछे एन का यूज किया जाता है, या उस शब्द का हिंदी मीनिंग, ठीक है, हिंदी में प्रोनाउंसिएशन करने पर उसका फर्स्ट अक्षर स्वर हो तब हम उसके पीछे एन का यूज करते हैं। बाकी अगर नहीं हो तो हम वहाँ पर ए का यूज करते हैं। तो यहाँ पर एस जो है तो इसलिए हम एन लगाएंगे। एस अगर हिंदी में पहले तो इधर कॉन्सोनेंट है, लेकिन हिंदी में अगर देखें तो वहाँ पर ए, हिंदी का ए और स आता है, ठीक है। चलिए नंबर टू पर हमारा कि एन सी सी ऑफिसर, तो क्या बनाएंगे, एन, यहाँ पर भी ए और नौ आता है तो यहाँ पर एन है तो इसलिए हम लगाएंगे N N C C officer, ठीक है। नंबर थ्री उर्दू पोइट, तो यहाँ पर क्या बनाएंगे, एन उर्दू पोइट। क्यों? क्योंकि यहाँ पर तो पहले से ही है, ठीक है। तो यहाँ पर आगे देखेंगे फोर्थ नंबर में कि एफ ओ, तो यहाँ पर भी ए फो है, ठीक है, तो एन एफ ओ लिखेंगे। नंबर फाइव में हमारा है कि हॉर्स, तो क्या बनेंगे, ए ए हॉर्स, ठीक है, हॉर्स ह आता है। नंबर सिक्स में है हाउस, तो यहाँ पर भी लिखेंगे ए ए हाउस, ठीक है। नंबर सेवन में होटल, तो यहाँ पर भी लिखेंगे a hotel. Number eight one sided game, one मतलब देखिए वन वन, ऐसे तो ओ है, लेकिन अगर हिंदी में देखें तो यहाँ पर है वन, तो यहाँ पर हम क्या लिखेंगे, a one sided game. Next देखेंगे, नेक्स्ट हमारा है कि आर्टिस्ट, तो यहाँ पर ए है तो इसलिए हम लिखेंगे an artist. Number ten editor, तो क्या लिखेंगे, an editor. Number eleven inkpot, तो यहाँ पर भी लिखेंगे an inkpot. Number twelve small inkpot, तो अब यहाँ पर बोलिएगा कि यहाँ पर भी तो एस शुरू में है तो एस को ए सौ एस लिख सकते हैं, लेकिन नहीं, एस स्मॉल है, पूरा वर्ड को पढ़िए, स्मॉल, उसको हिंदी में प्रोनाउंसिएशन कीजिए। स्मॉल को हम लिखते हैं सौ और आधा सौ म आकर और ऊपर में अर्ध चांद बिंदु और ल, स्मॉल, ये मतलब स आता है पहले, इसलिए यहाँ पर हम ए का यूज करेंगे, a small ink pot. Number thirteen में हमारा एल पी स्कूल, तो यहाँ पर बनाएंगे एन एल पी स्कूल, क्योंकि ए एल जो है उसको हिंदी में करने पर ए ल एल आता है, ठीक है। तो यहाँ पर फोर्टीन में एम ए, तो यहाँ पर भी एन लगाएंगे, N M A. Number fifteen B A, यहाँ पर ए लगाएंगे, A B A. Number sixteen I A, तो यहाँ पर भी लगाएंगे एन आई ए, ठीक है।
नंबर सेवनटीन में है आई ए एस, तो यहाँ पर हम लिखेंगे एन आई ए एस, ठीक है। चलिए नंबर एटीन में है एस पी, यहाँ पर भी वही लगाना है N S P. Number nineteen M S C, यहाँ पर भी वही लगाएंगे एन एम एस सी। अब एक बात आप लोग समझ लीजिए, जहाँ पर भी आपको फॉल्ट आता है, कहाँ पर जहाँ पर भी समझ में नहीं आता है तो आप लोग कमेंट में ज़रूर पूछे। नंबर ट्वेंटी में है एम एल ए, ठीक है, एन एम एल ए, ठीक है। नंबर ट्वेंटी वन में हमारा एम एल सी, तो यहाँ पर भी एम है तो इसलिए हम लोग यहाँ पर एन का यूज करेंगे, लिखेंगे एन एम एल सी, ठीक है। नेक्स्ट देखेंगे, नेक्स्ट हमारा है कि एम पी, तो यहाँ पर हम यूज करेंगे N M P. Number twenty three honest man, तो यहाँ पर हम क्या यूज करेंगे, एन ऑनेस्ट मैन। अब क्यों करेंगे वो बताता हूँ। ऑनेस्ट, यहाँ पर तो एच है जो कि एक कॉन्सोनेंट है तो यहाँ पर ए लगना चाहिए, लेकिन अगर हम इसे हिंदी में करें तो होता है ऑनेस्ट, और शुरू में क्या आता है अ, जो कि एक स्वर है, इसलिए हम लोग यहाँ पर एन का यूज किए। नंबर ट्वेंटी फोर our, तो यहाँ पर लिखेंगे एन आवर, यहाँ पर भी देखिए आवर मतलब अ। नंबर ट्वेंटी फाइव हिल, तो यहाँ पर तो ह आता है तो लिखेंगे a hill. Number twenty six one rupee note, ठीक है, वन रुपी नोट, यहाँ पर हम लिखेंगे a one rupee note. Number twenty seven में है वन आइड मैन, तो यहाँ पर भी वही लिखेंगे ए वन आइड मैन, ठीक है। Number twenty eight unique sight, तो यहाँ पर देखिए य से शुरू होता है हिंदी में, तो यहाँ पर हम बनाएंगे ए यूनिक साइट, ठीक है। नंबर ट्वेंटी नाइन में है यूरोपियन, तो यूरोपियन भी य से शुरू होता है तो इसमें भी हम लिखेंगे ए यूरोपियन, या यूरोपियन भी लिखिएगा तो चलेगा। नंबर थर्टी में है यूनिवर्सिटी प्रोफेसर, यहाँ पर भी य से शुरू होता है तो ए यूनिवर्सिटी प्रोफेसर, ठीक है। नंबर थर्टी वन में है इंडियन एप्पल, तो क्या बनाएंगे an Indian apple. Number thirty two में है यूजफुल एनिमल, यहाँ पर ध्यान कीजिएगा एनिमल है नीचे में, चलिए तो यहाँ पर हम बनाएंगे एन यूजफुल एनिमल, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए यूजफुल, सॉरी एन नहीं होगा ए होगा, ए यूजफुल एनिमल, ठीक है। नंबर थर्टी थ्री में है आंट, तो बनाएंगे एन आंट, ठीक है। नंबर थर्टी फोर में है बैग, तो बनाएंगे a bag. Number thirty five old house, तो बनाएंगे an old house. Number thirty six में है अम्ब्रेला, तो बनाएंगे an umbrella. Number thirty seven Indian ox, तो बनाएंगे an Indian ox. Number thirty eight में है वन मैन कमेटी, तो यहाँ पर बनेगा a one man committee. Number thirty nine है एग, तो बनाएंगे एन एग, क्योंकि एग में तो लगेगा ई है, और यहाँ पर देखिए ई जो है वह एक वॉवेल है। नीचे है रॉटेन एग, तो यहाँ पर हम बनाएंगे ए रॉटेन एग, क्यों? क्योंकि आर जो है वह एक कॉन्सोनेंट है और र से रॉटेन मतलब र से शुरू भी होता है, स्वर भी नहीं है, व्यंजन है, इसलिए हम यहाँ पर ए का यूज करेंगे। नंबर फोर्टी वन में है एग्स, तो बनाएंगे एग्स, ठीक है।
Number forty two में है इंटेलिजेंट हॉर्स, तो बनाएंगे an intelligent horse. Number forty three horse, तो यहाँ पर बनाएंगे ए हॉर्स, ठीक है। चलिए नंबर फोर्टी फोर में है बुआय, तो बनाएंगे a boy. Number forty five honest boy, यहाँ पर देखिए ऑनेस्ट अ से शुरू होता है तो हम लिखेंगे an honest boy. Number forty six very honest boy, very honest boy, तो यहाँ पर हम लिखेंगे ए वेरी ऑनेस्ट बॉय, ठीक है। फोर्टी सेवन में है येलो फ्लावर, तो क्या बनाएंगे a yellow flower. Number forty eight oil, तो बनाएंगे ऑयल। क्यों? क्योंकि ऑयल जो है एक तेल है, मतलब तेल का इंग्लिश है, तो ऑयल को तो हम गिन नहीं सकते ना, एक तेल दो तेल तो कह नहीं सकते, तो इसलिए हम यहाँ पर ऑयल का ऑयल ही लिखेंगे। नंबर फोर्टी नाइन में है यूनिक आइडिया, ठीक है, तो यूनिक आइडिया का हो जाएगा सिर्फ यूनिक आइडिया, क्योंकि आइडिया को भी हम गिन नहीं सकते, यह भी एक भावना एब्स्ट्रैक्ट नाउन के अंतर्गत आता है। चलिए फोर्टी सॉरी फिफ्टी में है आंट्स, मतलब एक से अधिक आंट्स के बारे में कहा कहा जा रहा है, तो यहाँ पर तो ए या एन का कहीं भी ज़रूरत नहीं है, तो आंट्स का आंट्स ही लिखेंगे। नंबर फिफ्टी वन में है यूरोपियंस, तो क्या बनाएंगे यूरोपियंस, यहाँ पर भी हमने बोला यूरोपियंस मतलब एक से अधिक के बारे में जहाँ भी बात होती हो वहाँ पर हम ए या एन का यूज नहीं करते हैं। तो, तो आज के वीडियो के लिए इतना ही। अगर आपको यह वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, और अगर आप लोग चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, और हमारे सेकंड चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि वहाँ पर भी आप लोगों को अदर तरह के ट्रांसलेशन पढ़ाए जाते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट एक्सरसाइज के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।